राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने नव वर्ष 2023 की पूर्व संध्या पर सभी देशवासियों को शुभकामनाएं दी है। राष्ट्रपति ने अपने संदेश में कहा, नव वर्ष के अवसर पर मैं देश और विदेश में बसे सभी भारतीयों को हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं देती हूँ। नव वर्ष की नव प्रभात की ऊर्जावान किरणें हमारे जीवन में नई खुशियाँ, नए लक्ष्य, नई प्रेरणाएं और ढेर सारी उपलब्धियाँ लेकर आए। आइए इस अवसर पर हम सभी राष्ट्र की एकता, अखंडता और समावेशी विकास के लिए संकल्प लें। मेरी कामना है कि नया वर्ष हमारे गौरवशाली राष्ट्र और सब लोगों के लिए प्रगति और समृद्धि लेकर आए। वहीं प्रधानमंत्री ने भी ट्वीट कर सभी को बधाइयाँ दी। प्रधानमंत्री ने कहा कि आपका 2023 शानदार हो। यह आशा करता हूं कि खुशी और ढेर सारी सफलता से भरा हो। सभी को अच्छे स्वास्थ्य का भी आशीर्वाद मिले। वहीं rahul gandhi ने भी ट्वीट कर सभी को शुभकामनाएं दी। rahul gandhi ने ट्वीट में लिखा कि उम्मीद है 2023 में हर गली, हर गांव, हर शहर में खुलेगी मोहब्बत की दुकान। yogi adityanath ने भी ट्वीट कर सभी को शुभकामनाएं देकर कहा कि नए वर्ष में और तेज होगा विकास। नए साल की बधाई देते हुए मुख्यमंत्री yogi adityanath ने कहा कि प्रदेश को समृद्धि और विकास के रास्ते पर ले जाने के राज्य सरकार के प्रयासों को नए वर्ष में और गति मिलेगी। इसके लिए अनेक महत्वपूर्ण परियोजनाएं और जन कल्याणकारी कार्यक्रम के संचालित किए जा रहे हैं। इनसे प्रदेश की जनता का जीवन स्तर निरंतर बेहतर हो रहा है। डबल इंजन की सरकार के विकास कार्यों का लाभ समाज के हर वर्ग को प्राप्त हो रहा है। बिहार के मुख्यमंत्री ने भी ट्वीट कर सभी देशवासियों को बधाई दी। नववर्ष के अवसर पर प्रदेश और देशवासियों को हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं। ईश्वर से कामना है कि यह नव वर्ष आप सभी के लिए सुख, शांति, समृद्धि, सद्भाव और अनंत सफलताओं का वर्ष हो। सबके सम्मिलित प्रयास से सुखी, समृद्ध और गौरवशाली बिहार के निर्माण का संकल्प पूरा होगा। वहीं बिहार के उप मुख्यमंत्री ने भी ट्वीट कर कहा कि नव वर्ष 2023 की हार्दिक शुभकामनाएं। आइए हम सभी नई आशा, उमंग, ऊर्जा, जुनून, उम्मीद, नए विचार, संकल्प, विश्वास और शुरुआत के साथ नूतन वर्ष का स्वागत करें। नव वर्ष 2023 आप सभी के लिए मंगलमय, सुखमय और फलदायक हो। चिराग पासवान ने ट्वीट कर लिखा कि आप सभी को उम्मीदों से भरे नव वर्ष 2023 की शुभकामनाएं। ईश्वर आपके परिवार को नव वर्ष में समृद्धि, स्वास्थ्य और खुशियां प्रदान करे। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें ek news 24।